अच्छा पार में सबसे पहले आप सरी सो दुमारक बार का देता हूं और शुक्रियादा रहा है और पड़ाई जो चीज है अच्छा वाई से यह से आज साब बहुत है मैं लोना देवा दे रहा हूं वेंचन दे रहा हूं दस लागू कहें हैं अब उसके पिछे ऐसा लोग दौना शुरू करें बीसी को जो और इसको जो इसको जो मानने में कोई गलब नहीं है जो टिमेंट्स जो आरे ना जो लोग का जो मूट जो डैवर्शन करनी नहीं सकता उसके लिए सुस्पिकेशन की ज़र्यों नहीं है कि अधिकार दिया अब आजवर्मेटकर ने कहा तो मैं चार साथ से तो पीस कंटेनियों पूरा भर रही थी मैं अगर अब यह करो ना कि उसमें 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 पर लेपे कर सक रही थी मैं करने क्या है मैं सुस्में आख मार्श करें ही它वहिशन के उसमें सब्मित करें दो तो में सब्मीट करा है थी में और मेरे हीजबन का मेडिकल सब्मित करा थी में खुलो को सिक्वार्ट चल्रु दिसिशन दिये में थोड़ा से 50% मेरे प्रचे को सब्सक्राइए बढ़ी है तो करें लोगो तो करें हैं थीख है हम बहुत एक्जाम में अलब करती हैं मगर अब क्लासस भी बंद कर दिया हैं उनके ऑनलाइन क्लासस भी उनकाल दिया है सब्सक्राइए अब बोल रहे हैं के फुली पीस पे करो 30,000 में बढ़ी के 15-50,000 दो इसमें पर भड़ती थी नहीं आप लोग में को मार्च में बोल दिये तो में कुछ तो भी इंदिजाम करती थी मैं अब आप अब ये बोल रहे हैं आप 30,000 उसके पे कर नाखा में को एंड 15 15,000 आप ये फोल सम्के welai सके अपर आप सबीय सब्सक्राइए ये को बोल रहे हैं फुल का नाब रहे हैं मैं इसमेंगर नेख़ रहे हैं विजेनगर कोल रहे हैं मार्स पराइम करो हो घुजराबाद के लिए दसदसलाग का इलान पॉप कर देते हैं देना भी शुब कर देते हैं दार शावल तेल नम्म कौन नहीं खरीबता बता लिया इस सब का पैसा खजानों में जमा हो रहा है वर आप इसको खर्ज करते हैं अपने मफाथ के लिए फिर्फ एलेक्शन के पांट एलुक्सिया आप टार्च करते हैं तो जिस दारीश चलने वाली नहीं है मैं अपनी इस कुटबू के साथ एक घुजारिश आपसे करता हूँ पैरेंट्स से बात करें और अगले प्रोग्राम में एक बड़ी तेदाद में मौझूद रहें अगर मुप्किन हो तो अजिस पांट्स सब्सक्रा से के सब्सक्रा कमेटी की रिपोर्ट हो या रंगना कुछ का कमिश दरी आज तलंगना भूमी पुत्र के तरफ से सनावला खांसाब ने तमाम जित्ते भी संस्ता हैं आर्गनिजिशन वहां को बुलाए हैं बहुत यहाम सवाल सवाल यह है के बहुत सारे जो बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं वो स्कूल से बाहर हैं कई को इसलिए के कोविट को वेज़े से परिशानी हैं माबाप के पूरे इंकम गिर गए लोग बेरुजगार हो गए हैं तो इस लिएज़ से उनके पास फीस के पैसे कहा से आइंगे तो यह तो हकुमत ने कहा था किसी अरसा अपने मैनिफेस्टों में लिगे के जी टू पी जी फ्री वल गए मगर आज यहां खलाई खुल गई कि कई स्कूलों में जो ना जुन जियादती हो रही कि किसी अरसा फॉरन फीस दो वरना आपको यह स्कूल से ना खारिच कर दिये जाएगा तो यह परिशानी को लेकि आज हम यहां पर बहुत सारे आर्गनिजिशन्स के लोग पॉलिटिकल पार्टिस के लोग भी यहां पर मौझूद है यही सिर्फ हुकूमत को बोलने के लिए एक तरफ दलीद बंदू है दूसरे तरफ रही तो बंदू है और तीसरा बीसी बंदू भी आने वाला है अरे असल मसला एजूकेशन का है विद्या बंदू रखो आप जब जो है ना लोग बोलेंगे कि हाँ भई हमारे शीफ मिनस्टर जो ना एक हम सवाल को लेके कुछ काम कर रहे है मगर यहां देखे तो इसके मामले में कान पे जूनियर रेंगरी हुकूमत की अभी जो सी एम आई जो संटर फार मैनेजिंग इंडियन एकॉनमी उनका कहना यह है कि इस सेकंड वेव की तरह से कोविट की वेशे एक करोड लोग बेरुदगार हो गए एक करोड और त्रेन नो फिसद जो घराने है जो परिवार है उनकी जो आमद नहीं घट गए तो आईसी सुरत में हुकूमत को चाहिए था कि वो आगे बढ़के जो है न यह फीसों के मामले में फौरान जित्ते भी प्रिवेट इंस्टूटिशन को यह कह दें कि खबरदार एक पैसा भी उसूल नहीं करना है और करना भी है अगर किसके पास गुझाए चाहे तो आप यह आपसे में बाच्चित करना मगर यह जो है ना यह मनमानी फीसों करके जो कई लोगों का मस्तविल को आप इसमें जो डाल दी हैं तो वो बहुत ही खलत बात है इस मामले को ले कर आज हमें धरना दी है हो सकता है इस तेहरी को आगे बढ़ा कर अभुमप को मदबूर करेंगे कि हुकुमफ फौरी जो है ना इस मामले को घर अमल अवरी ना करी तो आने वोजरों में यह तहरी का और कि मदबूत होगी और बहुत हम जोना इसके मामले में डट कर लड़ेंगे इसका आगाख करो ऐसे हालात में हकुमत की रुमिदारी थी कि वह आगे आकर इस मसले को पर बात कर दी लेकिन हम देख रहे हैं कि पिछले एक मेने से हकुमत के तरफ से एक ही बयान आ रहा है कि टूशन फीस लेना इसकुल वाले दूसरी को फीस देना यह कोई आडर नहीं इसलिए हुकुमत अपने आपको बरी करना चारी नियाद हम हुकुमत से अपिल करें कि वह आगे आए और यह मसले के ओपर हल करें कुछिए साल की फीस पहने नहीं बन सकते और अगर नहीं बनते हैं तो इसकुलों को नुफसान होगा इसकुलों को भी बचाना है 30 लाग को यह ऐसा प्रगाम मनाएं जिसके जरीए वह बच्चों की चालीम को हुकुमत अपने जुम्में लेकर करके वह इसकुलों को फिस आजा करें